जब आखों में अर्मान लेया, मंजिल को अपना मान लेया, तो मुश्किल क्या आशा क्या, जब ठान लेया तो ठान लेया बहुत तकलीफ होती है जब आप योग्य हो और लोग आपकी योगिता ना समझे सही बात है, अगर कोई स्टुडेंट है, उसके पास नॉलेज है, उसने बहुत अच्छे से पढ़ाई करी, 20-22 साल तक बहुत अच्छे समन लगा कि पढ़ाई किया, कि उसको बहुत अच्छी जॉब मिलेगी और at the last, जब जॉब लेने का टाइम आ गया, तो इंडिया में जॉब भी नहीं है, सबसे जादे मतलब अगर मैं अगर डिरेक्ली आपसे बोलूँ तो किसी के लाइफ में इससे जादे बुरा नहीं हो सकता है, कि आप 20-22 साल तक जिस चीज के लिए महनत करो, वो चीज ही न तो यार अभी गया ना कि मैं दो-तीन दिन से ट्विटर पर देख रहा हूं कि एक जो हैस्टेग काफि ट्रेंड कर रहा है, क्यूंकि अभी मैं कॉलिज खतम करने वाला हूँ और आप मैंसे मैक्सिमम लोग ऐसे होगे, जिनका कॉलिज खतम होने वाला होगा, जिनको जॉब तो बिसिकली आपको पता जल गया होगा, मैं किस हैस्टेग की बात कर रहा हूं और इस वीडियो में क्या बात होने वाली है, तो मैंने सुझा है कि अब हम लोग बड़े हो गया है, हमको जो प्रॉब्लम से कंट्री में उन्हें देखना चाहिए, समझना चाहिए, और हमें अब जॉब किया हो सकता है, हमें भी जॉब चीए, क्योंकि हमारी लाइफ काफी आगे बढ़ गई है, हमारे कॉलेजिस खतम होने वाले हैं, हलकि बहुत सारे स्ट्रेंस ऐसे होंगे, जो क्लास ट्वेल्थ या क्लास लेवन्थ या बीटेक फरस्टियर में होंगे, जिनके पास में भी उतनी जादे अंडरिस्टेंडिंग ना हो, लेकिन अगर आप एक स्टुडेंट हो तो इस वीडियो को लास तक देखना, क्योंकि बहुत सारी चीज़े आपको इस वीडियो में समझ में आएंगी, बहुत सारी चीज़े आपको नया पता चलेगा, जो कि काफी होता है एक स्टुडेंट की लाइफ में जो आगे चलके, मतलब आपको जॉब करना है, क्योंकि पैसे की बहुत जरूरत है और एक मतलब बेसिक नेसेटी है, आपके पास एक जॉब होना चाहिए ताकि आप अपने लाइफ को आगे मूव करा सको, तो वही देखने वाले हैं देखते हैं क्या होता है और इस वीडियो में सब कुछ बात करेंगे हम, बिसिकली इस वीडियो में आप लोगों को में बता दूँ मैं क्या करने वाला हूँ, तो एर मैंने अपना लापटोप ओपन कर रखा है, मैंने अपना ट्वीटर लॉग इन कर रखा है, स्क्रीन पे अभी आपको मेरा ट्वीटर अकाउंट आज आएगा, तो उस पर जो भी हैस्टेक्स हैं, उनको हम देखेंगे, पढ़ेंगे, हैस्टेक्स में क्या क्या है, कैसे ट्वीट्स हुए हैं, किन लोगों ने ट्वीट्स किये हैं, ये सारी चीजे हम देखेंगे, और एक अपना आप ओपीनियन फ्रेम करना चाहूंगा मैं वीडियो के अंड तक ता कि आप लोगों भी कुछ समझ में आ सके, तो यार जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने ट्वीटर का होमपीज ओपन कर रखा है, और सिंपल हम एक्स्प्लोर पे जाते हैं, एक्स्प्लोर मैंने सचा कि यार वीडियो बना लेते हैं क्योंकि कफी जरूरी है ये टॉपिक, तो पहला जो हैस्टेक है वो ट्रेन कर रहा है, जिस पे 25.5 के ट्वीट्स हो गया है, मोधी नोकरी दो, उसके बाद एक है सेम सिक्स मैरेज, जिसके बारे में हम भी बात नहीं करने माले हैं उसके बाद आरच्छन हटाओ, रोजकार पाओ, इस पे 16 के ट्वीट्स में है, ट्रेंडिंग पे है, नाइंध पे है ये, और उपर अगर आएं तो, anyway, हम इसी को उपन करते हैं, तो इसको मैं नेक्स टाब में उपन करता हूँ, जो भी ट्वीट्स हैं, बिसिकली वही दिन नहीं था, तो इन ट्वीट्स को हम देखेंगे, और ट्वीट्स को पढ़ेंगे, और ट्वीट्स को पढ़ेंगे, तो हमें बहुत सारी चीज़े नहीं पता चलेंगी, क्योंकि, तो यार मैं computer science का student हूँ, और मैं BT कर रहा हूँ, तो मुझे इस से related, computer science से related, बहुत सारी चीज़े पता है, civil services क्या है, government services के जो exams क्या है, उन में कैसे vacancies आती है, इसके बारे में थोड़ा सा knowledge मेरे को कम है, तो वो सारी चीज़े भी समझ में आ जाएगा, तो पहला जो tweet है, वो है, बेरुजगार इंजिनियर सुभम ब्रहमे द्वारा, जिन्होंने लिखा हुआ है क जो कि मैंने भी ऐसा सुना है, बहुत ही गलत है इंडिया में, क्या होता है कि exam हो जाता है और बच्चों को काफी time तक wait करना होता है, जैसे CGL 2018 का, इसमें 850, 850 दिन यानि कि 2 साल से अधिक तक इसमें वेट करना पड़ा था, CGL 2018 इसमें 540 दिन, MTS में 480 बे, तो मतलब ये थो बहुत ही गंदा है और CGL 2017 में students को 1203 दिन joining तक, मतलब इतना जादे अभी joining pending है, मतलब ये लिखा गया है, और इतना जादे wait करना पड़ा था, जिन students ने qualify कर दिया था, उनको इतना अगर wait करना पड़ रहा है, तो मेरे हिसा आप से ये बहुत ही गलत हो रहा है, देखो होता है कि government services में, obviously कोई भी exam में कहा होता है, कि government पैसे लेती है application के, तो अगर आप पैसे ले रहे हो, तो obviously कोई authority होगी, जो responsible होगी, कुछ service man होगे, जो इस पे काम कर रहे होगे, जैसे कभ exam होना है, paper set करना, results कैसे आना है, तो इस इस पे पैसे government खर्च कर रहे होगी, और उसके बाद भी results वगरा नहीं आ रहे है, तो this is same boss, एक और tweet है, जो कि काजल सिहाग की तरफ से है, भारत में आत्महत्या, आत्महत्या के बाद करें, तो 38 बेरुजगार, 28 बिद्यारती रोज कर रहे है, I don't know about the real truth about this, लेकिन अगर य ऐसा नहीं होना चाहिए, government को कुछ न कुछ जरूर करना चाहिए, एक इधर meme है, our demands, family notification, family result, fair recruitment process, obviously, अगर job vacancies आ रहे हैं, तो ये बहुत ही जरूरी है, family notifications आ जाए, family results आ जाए, जो recruitment हो, वो fairly हो, लेकिन इंडिया में मैंने ऐसा सुना है, बहुत सारी ऐसे recruitment होती हैं, जिसमें donation बगरा से काम चल जाता है, I don't know much about them, but yes, मैंने सुना हुआ है, तो यहाँ पे एक meme है, मैं मेरी तो एक न सुनी, कम से कम you are की तो सुन लो, यार सुनना पड़ेगा, ये, मतलब, India जो है, India में बहुत जादे youth है, मतलब, India का बहुत सारा population, मतलब, youth है, तो सुनना तो पड़े I agree, they are not the fourth pillar of democracy, I agree, they are the destroyers of democracy, I agree, they are the marketing agencies of government flooded hands, folded hands, sorry, इस पे भी मैं agree करता हूँ कहीं और जो चीजे हो रही हैं, जासा हम देख रहे हैं, agree करना पड़ेगा क्योंकि हम सच को कब तक जुटला सकते हैं, जब आखों में अर्मान लेया, मंजिल को अपना मान लेया, तो मुस्किल क क्या, आशा, क्या, जब ठान लेया, तो ठान लेया, अगर इस्टुडेंट्स इतने जागरूख हो गया हैं, इतनी जादे ट्वीट्स हो रही हैं, तो कुछ ना कुछ चेंजेस तो होनी चाहिए, और होंगी भी, रिपी बैंकिंग, रिपी S.S.C. एक मैंने चीज सुना, ज जो सर्विसेस होती हैं, जो बैंक के एक्जाम्स होते थे, जैसे जो दो-तीन साल पहले बैंकिंग एक्जाम्स होते थे, उसमें वेकंसी बहुत जादे होती थी, बट अभी वेकंसी दो-जार-तीन हजार के प्रॉक्स होती हैं, स्टुडेंट्स होते हैं, 20 लाग, 25 लाग, ज इससे वज़े से बहुत सारे लोग, मतलब students को depression वगरा कह सकते हैं, यह हो जा रही है, बहुत तकलीफ होती है जब आप योग्य हो और लोग आपकी योगिता ना समझे, सही बात है, अगर कोई student है, उसके पास knowledge है, उसने बहुत अच्छे से पढ़ाई करी, 22 साल तक बहुत जोब मिलेगी, और at the last, जब जोब लेने का टाइम आ गया, तो इंडिया में जोब ही नहीं है, सबसे जादे मतलब अगर मैं अगर directly आप से बोलू, तो किसी के life में इससे जादे बुरा नहीं हो सकता है, कि आप 20-22 साल तक जिस चीज के लिए मेहनत करो, वो चीज ही ना रह जाएगा, और यह है CGL First Attempt और CGL Tenth Attempt, बहुत जादे टाइम लग रहा है, बहुत जादे यह इसलिए पोलाएगा है, क्योंकि एक एक जाम होता है CGL का उसमें बहुत सारा टाइम लग जाता है, रिजल्ट आने तक में, तो यह हो सकता है, ऐसा मैंने MBBS जो करते हैं बंदे, उनका मैंने ऐसे मीम देखा था, लेकिन पहली पर ऐसा मीम देख रहा हूँ, जो कि CGL के लिए है, जो कि एक गमेंट जो होग है, और भी अगर हम देखें, तो यह मैं इसी ट्वीट की बात कर रहा था, मोधी रोजगार दो, जो की 1.13 मिलियन, I guess 5 मिलियन के अप्रॉक्स इस तो होने मला नहीं है, जोब तो मिली नहीं है, गल्रण कहां से मिलेगी, खुट दूड़ो, और, नाउ मोधी रोजगार रोजगार चांत पे अपन, मतलब पूरे उपर है, बहुत सारे लोग ट्वीट कर रहा है, अगर इस मीम बोलो या फिर इसको आप कार्टून बोलो, य मतलब लोग के पास पैसे नहीं है कि वो पेट्रोल बगारा खरीदे तो वो ऐसा बूल रहे है कि डिटेन कर दो और वहां पे रोजगार देना, मुझे नौकरी चाहिए, और, मैं क्या ही बोलो, मुझे कुछ समझ में नहीं हा रहा है, बेरोजगार यो तो मोधी रोजगार और मुझे ऐसा लगता है कि मतलब अगर मोधी जी ने इलेक्सिन जीता, मोधी जी प्रैम निस्टर हैं तो इसमें यूद का भी बहुत बड़ा हाथ था, यूद ने भी बहुत हेल्प करी होगी, बहुत यूद ने वोट दिया होगा, उस समें तो मैं मेरे पास, I guess, वोट र जब लिखाया करम करो फाल की चिंता ना करो ऐसो सब को भोलते हैं लेकिन फिर लिखाया क्योंकि आज़ तो आज़ हर मेट्रो स्टेसन के नीचे मिल जाता है तो सही लिखा इसने मतलब इसने बहुत सो समझ के लिखाया इनका नाम है अनिस सिंग, थेंक्यू, यह पता नहीं मोदी अप्र वाचिंग इस्ट्रेंट, ओमाइगाद, यह कहा है, इस यह दिपक लाल है का, इस रिमेंबर है, मतलब मेरे को इसना कुछ लगाव नहीं है, यह असा लग रहा है है, हो सकता है, और भी अगर हम देखना चाहें, गेट समहल, स्टॉप इट, गेट समहल, स्टॉ आदमी जोश-जोश मनَ भूल देता है, आप तक दिल लिये है, मैं हस एक लिटरली मतलक통 मेरे कुसमझे में नहीं में हारा हूँ मेम पनाने वाले भी क्या लाजवा बात में होते हैं I admire those persons लेकन धेखो यर, मैं हस एक ल डाहिए वीडियो ज़रान के तरहां काफी मैं आगर अगर में अपनी बता हूं तो I am so sad कि आज यूथ को इतना जादे मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, एक जॉब पाने के लिए, मैं बस मीम्स देखे हंस ले रहा हूं, इसका मतलब यह नहीं सोचना है कि मैं किसी को मॉप कर रहा हूं, या किसी पर हंस रहा हूं, यह वीडियो बस ऐसी, मैं आप लोग को दि क्या कहते हैं, हमारी बेरजगारी का अंदाजा, तुम क्या लगाओगे गालेब, हम तो कविस्तान से भी गुजरते हैं, तुम उटकर कहते हैं, भाई नोकरी कहीं लग, क्या लिगा है, भाई लगी कहीं नोकरी, ओ भाई, कौन है Mr. सुमित, आरे लिस्निंग वैस अब आप चाहिए, अब भी नीचे आते हैं, हम अब यार यह यह सीरीज किसी ने देखी क्या, अगर तुमने देखी है तो जरूर मुझे कमेंट करके बताना, यह कौन सी थी, पंचायत, I guess पंचायत, येस, पंचायत, येस, पंचायत, यूर दिमांड टू क्रोर्स जॉप, स्मो ये विकास, I guess, विकास का एक सिंह मतलब लाजबाब था, बहुत अवल दर्जेगा, बीजबी टू प्रॉमिस 25 करोर जॉप इन इट्स मैनिफोस्टो, ओमाई गॉड, 2004 में एक न्यूज ता जिसमें 25 करोड जॉब, भाई, दो करोड जॉब के लिए बंदे लड़ रहे हैं, अभी 25 करोड जॉब, ओमाई गॉड, मर जाएंगे सारे यार, ये क्या है, आप्टर ट्रेंडिंग, मोदी जॉब दो, सार्टू, मोदी जॉब दो, ये है, कल तक सारे ट्वीट हदा दिये जाएंगे, किसी वक्राइं पता चलेगा, मैं भी हो सकता है, ये मतलब हो सकता है, इंडिया हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ये क्या है, जॉब NGF, बोट अगॉइंग, आपकी सरकारी नोक्री कब लगेगी, पापा, लड़का डूड रहा है, ये बंदी बोल रही है, बारा सरकार, बिस्वास मत्र को तब साथी कर लो, और रिवेंच देखा है, क्या है ये situation ही इसी है, कौन भिस्वास करेगा, दो करोल जॉब के लिए बोले और किसी को जॉब नहीं मिल रही है, कौन ही भिस्वास करेगा, कर ले बाई, सादी कर ले दो, इसको जॉब पतनी मिलेगे, कि नहीं मिलेगे, बहुत हुआ रोजगार का इंतजार, अपकी बार मत्या, बो इस डेट सो गह रहा है कि इसमें यह है 2014 की है फुटे इंत मास 2014 इसमें इनों ने मतलब यह लिखा हुआ था बहुत वह रोजगा मतलब बंदे हैं भाई 2014 का ट्वीट इनों ने ढूड निकाला मोधी जी को और इनके ITCEL को खुद का ट्वीट अभी डिलेट करना चाहिए पहले दूसरों का करें उनसे पहले खुद अपना ट्वीट कर दो जाकि कॉंट्वर्सिज क्रिएट ना हो और खुद के मतलब वर्ड्स खुद से ही कॉंटरडिक ना करें तो पहले खुद का करना च मतलब BCP गलत है तो BCP गलत है, Congress गलत है तो Congress गलत है तो Congress गलत है मतलब जो काम गलत करें वो गलत होगा मतलब मैं मतलब काक्फी straight forward हूँ मैं किसी को support नहीं करता है यह यह देखते है ना We are looking forward to all the recruitment but ignorance will be proved a huge mistake for Modi but just remember one thing we stop not whenever our demands do not meet इसमें किया हो चिलाते है चिलाने दो ऐसा लग रहा है Modi ji बोल रहा है मतलब इस meme को मैं बता है o memes में क्या दिखक रहा है Modi ji it वो चिलाते है चिलाने दो ादेघते यह भाद भोल जैंगे लेकिन चनाब यह यूथ है यह भोलती नहीं भूले भी कैसे यार पूरी life का मतलब यह life line है हमारी हमें कैसी job मिलती है हम life में क्या करते है इससे हमारी पूरी life dependent है तो हम नहीं बोलने माले है मैं भी बता रहovा है मैं भी नहीं बहना आप तुम्हें तो मैं Twitter योस्थ नहीं करता पर पुछ से पहले वो ट्यूटर रियूज ही नहीं करता था तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि सायद इसे भी ट्रेंड कराने में आथ मिलाना था मतलब जो भी ट्रेंडिस्ट है ये कहा है? पहली बात तो ये मैंने तुमसे वोट मांगा ही नहीं था ये बाबा का दावाला वो बाबाजी है पहली बात हो ये मैंने आपसे वोट मांगा ही नहीं था तुम खुद हर हर मोदी करते में आय थे मैं भी हो सकता है मोदी जी ये बोल सकते हैं कि मैंने वोट नहीं मांगा था आप खुद आय थे हमें वोट देने के लिए बाकि मैं वो बाल सेट कर रहा हूँ 15 million, oh my god 15 million tweets ये मेरे को नहीं दिखा यार ये मैं ढूड रहा था मोधी जॉब डो जिस पे बहुत जादे बंदों ने मतलब tweet किया हुआ तो वही मैं ढूड रहा था ये भी बहुत जादे 16,000 tweets किसी एक hashtag पे बहुत जादे होता है और भी कुछ अच्छे जी tweets सुँगी आज भी जो जस में कुछ भी बोल देता है एक मिनिट, एक मिनिट, इसको हम सुनते हैं और शांको बोसन अगर आपकी GTV studio के बाहर कोई पपोने बेचता है और शांको बोसन के अवाने के घर जाजा है अगर इस लॉजिक को अगर हम समझे जैसे मोधी जी कह रहे हैं कि अगर कोई मतलब पकोड़ा बेच रहा है एक बर फिमस हुआ था इस ये उस समय मैंने मतलब ऐसी वीडियो नहीं बनाई थी तो मोधी जी कहने का मतलब यह है कि अगर कोई पकोड़ा बेच रहा है और दिन बर में 200 रुपे कमा रहा है तो उसे रोजगार मानेंगे तो मेरे ही साब से इंडिया में तो अनिम्प्लॉइमेंट ही नहीं है क्यों मतलब अगर आप पकोड़ा नहीं बेच रहे हो तो साइद आप कुछ और काम कर रहे होगे और अगर आपको जिन्दा रहना है अगर आप जिवित हो तो अविशली कुछ करके कुछ कमा के खा भी रहोगे तो obviously हर कोई बंदा कुछ न कुछ करी रहा है तो अगर इस statement को हम एक axiom या फिर एक theorem की तरह यूज करें तो इंडिया में unemployment zero है यानि कि 100% लोग employed है सबके पास job है लेकिन अगर मैं मोदी जी से पूछना चाहूंगा He is the Prime Minister of India और काफे respectful आप खुद बताइए कि 200 रुपय में अगर एक बंदा दिन का 200 रुपय कमाता है तो वो अपनी life में क्या करेगा मैं इसको आप लोग को समझाने के कोशिश करता हूँ I hope आप लोग को मेरी बात इस समझ में आजाए 27 मिनिट की वीडियो बनगे या लाइफ में केवल हमें ये नहीं है कि हम दिन भर काम किये जो पैसा हमें मिला उससे हम गये कुछ खरीदे खापी कर सो गये फिर अगले दिन वही इस खाने पीने के अलावा जो डेली हम breakfast, lunch, dinner करते हैं उसके अलावा हमारी life में कुछ necessities हैं जो इन दो सरुपे में नहीं हो सकता है complete ये मानना पड़ेगा हमें cloths खरीदने हैं केवल हमारे लिए नहीं हमारी family members के लिए अगर आपकी साधी हो गई हो तो आपकी wife होंगी आपके बच्चे होंगे में भी हो सकता है कि unfortunately कभी कभी आपके घर में किसी को बुखार हो जाता हो उसके लिए medicines तो आज की अगर समय में देखा जाए तो डेली अगर आप केवल खाने पीने पर खर्च करो डेली की बात कर रहा हो तो दो सरुपे में खाने पीने का नहीं हो पाएगा अगर आप डेली तीन वक्त का खाना लो तो पुरी फैमिली दो सरुपे में नहीं खा पाएगी दिन भर में तो बाकी जो जरूरते हैं एक आदमी को एक नॉर्मल लाइफ को जीने में तो वो कैसे करेगा फिर तो मतलब आपने तो कह दिया दो सरुपे का या फिर आपने जितना भी गहा हूं बट इसको प्रैक्टिकल अगर देखा जाए तो ऐसा कुछ एक्जिस्ट ही नहीं करता है तो याद यही मैं बड़ीयो बनाने वाला था पता नहीं क्यों बनाया बस ऐसे मन कर रहा था तक तो मैंने सूच है कि बना दो पता नहीं आहीं अप लोग को अच्छा लेगा नहीं लेगा आप लोग क्या सोचो कि मेरे बारे में कि मैं पॉलेटिकल हो रहा हूं मतलब पता ही क्या वीडियो बना रहा हूं मेरे और हो नहीं पता हरो वीडियो बनाओ और मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या बोलूँगा तो मैंने सुझा कि चलो tweets वगरा देख लेते हैं कुछ चीज़ें हमें पता चल जाएंगी कुछ चीज़ें हम समझ जाएंगे इसलिए मैंने बस screen record किया twitter का और इधर से camera में video record हो रही है और बाकी video बन गई तो यार कुछ चीज़ें जो समझ में आई जब मैंने आपको बोला था कि कुछ conclude करके आप लोग को बताऊंगा तो पहला चीज़ यह है कि इंडिया में jobs की बहुत कमी है जिसके वज़े से बहुत सारे लोग unemployed है अब जो second point है वो यह है कि ठीक है इंडिया में jobs है vacancies आ रही हैं बच्चे application दे रहे हैं एक्जाम्स दे रहे हैं बड़ एक जो system होता है कि time से examination के notification आ जाए है time से exam हो जाया है उसके बद उसके results आ जाया है यह नहीं हो रहा है मतलब recruitment जो है वो fair नहीं हो रहा है timely नहीं हो रहा है जिसकी वजह से बहुत सारे लोग को बहुत सारी problems हो रही है तो यह भी कहीं ने कहीं problem है क्योंकि आज जो exam हुआ, तीन साल बाद उसका result आ रहा है, तो इन बीच में जो तीन साल है, उसमें student क्या करेगा, मतलब बस मतलब ऐसा हो सकता है, कि मैंने exam दे दिया, मैं सोच रहा हूँ यार, उसका result कब आएगा, कब आएगा, ऐसे मैंने बीच में अगर कुछ नहीं किया, और मेरे क मतलब पता है, कि I am qualified, फिर भी मेरे को तीन साल वेट करने पड़ रहा है, तो मेरे इसाब से मैं वेस्ट कर रहा हूँ अपनी लाइफ के वो तीन सालों को, तो यह नहीं होना चाहिए, और बाकी गौर्मेंट को चाहिए, कि वो jobs create करें, अगर उन्हें अपने प्रोपोगंड आप job दे रहा हो, तो 2 साल में 2 करोड हो जाएंगे, 5 साल में 5 करोड जाएंगे, मतलब इतना भी अगर आप 2 तो बहुत है, और इतना क्या जो पहले सी चीज़े आ रही हैं, कम से कम वो सुधर जाएं, कि timely recruitment हो जाए, fair recruitment हो, जो भी results बार आ रहे हैं, वो times आ जाएं, यह सारी चीज़ें सुधर जाएं, तो बहुत कुछ सुधर जाएंगा इंडिया में, बाकी तो मैं कहीं बोलूँ, आप लोग समझदार हो, मुझसे जादे समझदार होगे, मैंने बस मेरे पास एक platform है, तो मैं, मैसेज है, उसको convey कर दिया, बस यही, आगे भी ऐसी वीडियो बनाऊ आगे बनाऊंगा, अगर आपको पसंदा आता, बनाऊंगा नहीं, क्योंकि वीडियो तो आप ही लग को देखना है, क्योंकि मैं अपलोट करेंगे खुद तो देखोंगा नहीं, तो guys, आज की वीडियो मच इस इतना है, I hope आपको वीडियो पसंदा है हो, अगर पसंदा है को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना क्योंकि ऐसी वीडियो जी स्टुडेंट से रिलेटेड में वीडियो बनाता हूं बबाई, have a good day, stay home, stay safe, keep learning